हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं अंडा करी अंडा करी बनाने के लिए हमें चाहिए एक मिलियम साइज जिसे कट करके लिया है ये ग्रेटर कोकोनेट है ड्राइ कोकोनेट ये धनिया पत्ती स्वादन उसान नमक देड़ इंच अधरब का तुकड़ा ये दस बारा लसन की कलिया आधा टीजपून हल्दी पाउडर एक टीजपून धनिया पाउडर एक टीजपू हम अंडों को बॉइल करने के लिए रखते हैं मैं गैस ओन करती हूँ आएए अब हम करी बनाना शुरू करते हैं जिसके लिए मैंने ये कड़ाई रखे गैस को बॉइल करती हूँ जिसमें पहले मुझे ये ग्रेटर कोकोनेट है इसे बूर्ण के लेना है अब हमारा पोक पन है उनकी तैयार हो गया है इसे मैं निकाल लेती हूँ और मुझे इसमें पैस डालना है अब हम पैस को खून लेते हैं प्यास में गड़ाई में डालती हूँ इसमें मुझे बड़ा सब ओल लागना है पैस को ब्राउन के दर आने तक तोड़ा सब उनना है यह हमारा तोड़ा अप्यास जो है बुगून के तैयार हो गया भी अभी इसके साथ ही मुझे तोड़ा यह अध्रक और लसल तो हम पोड़ी बुनना है ऐसा करने से मसा लेखा जो कच्चा पने मुझे निकल जाता है और उसका पैस बहुत है इसका आता है प्यास जर्सवन और अध्रक को हमने दो तीन मिनिट भून के लिया है अब हम उसे मेक्सी के जार में डालते हैं और उसका पैस्ट बनाते हैं यह दनिया पत्की है इसे इसके साथ में ग्राइंड करना है और उसके साथ में थोड़ा सा नमग डालना है मसाले का ही नमग डालना है अब हम कड़े में तीन टेबल्सपन ऑईल डालते हैं अंडे की करी थोड़ी स्पाइसी होती है और ऑईल थोड़ा ज्यादा लगता है ऑईल गरम हो चुका है यह हमारी पेस है जो हमने प्याद लसन अद्रक धनिया और कोकोनेट ड्राइ कोकोनेट को भूम के लिया था उसका पेस्ट है यह मैं ऑईल में दाती हूँ अब यह हमारा मसाला भूम के तयार हो चुका है मसाले ने ओल चोड़ना शुरू कर दिया है अब हम उसमें बाकी के ड्राइर मसाले डालते हैं यह खल्दी पाउडर है आधा टी स्पूर कश्मेरी रेड़ची की पाउडर एक टी स्पूर एक गरम मसाला है एक टी स्पूर और धनिया पाउडर एक टी स्पूर तब ट्राइ मसाले हमें मिक्स करके लिए है यह नमक है स्वादा मसाल पानी डालते की करी बनानी की दो पानी डालते की नमक है पानी बनानी की दो करी का खीकने साब को जैसा चाहिए, उसी सर्फ से आप पानी डालें, यह मैंने देर कप पानी डाला है, हम करी को बॉइप होने लेंगे, यह हमारी ग्रेवी अभी तयार हो गई है, करी ने ओयल छोडा है, इसका मतलब ग्रेवी पूरी तरह से रेडी हो गई है अब हम उसमें ये मैंने अंडे के पीसेस करके लिए है वोईल अंडे के वो डालते हुए और उसे पूडालके सिर्फ दो मिनिट हमें उबालना है ज्यादा उबालने काने हैं दो ही मिनिट उसे उबाल के लिए अब मैं उसे सर्विंग प्रेट में निकालते हुँ हमारी अंडा करी अच्छी तरह से बनके तयार हो चुकी है अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है प्लीज इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू